गर्मी के बाद बरसात का पूरा सीज़ा निकल गया लेकिन मुगली नगरपाली का शेतर के लोग आज भी जल संकट की समस्या से जूज रहे हैं पिछले एक माह से नगरपाली का मुगली के मुखमद बसीर वाड के लोग पे जल एवाम निस्तारी की समस्या से जूज रहे हैं बड़ी बात तो ये है कि इस्थानी जन्द प्रतनीदियों एवं नगरपाली के अधिकारियों से वाड वासी गुहार लगा कर ठक चुके हैं मगर इनकी समस्याओं को लगता है सुनने वाला कोई नहीं है सामने में नगरपाली का चुनाओं है ऐसे में अब वाड के लोग जिम्मेदार अधिकारियों वा जन्द प्रतनीदियों को शबख सिखाने की बात कहते हुए चुनाओं बहिश्कार करने का भी मूड बनाते नजर आ रहे हैं अगर ऐशा हुआ तो इसके लिए जिम्मेदार नगरपाली का एवं जीला प्रसेशन के अधिकारी होंगे क्योंकि समस्या का नीरा करन नहीं होने के चलते यहां के लोग बहुत परिशान है वाट वास्यों की इस समस्या को लेकर जहां पारसज नगरपाली के अधिकारीयों को आउगत कराने की बात कहते हुए पढला जहरते हो नजर आ रहे हैं तो वही नगरपाली के अधिकारी पूरे इस मामले से अनभिग्यता जाहिर कर रहे है जो की बड़ा सवाल ये है कि जब महीनों भार से यहां इस तरीके की समस्या है आखी नगरपाली के अधिकारीयों की इस बात की जानकारी कैसे नहीं होई मुंगेली से एकस्पेस सिपोर्टर रोहित कर्शप